A growing middle class envisages an end to privileges. तो सबसे पहले इसमें envisages जो वर्ड है उसका मतलब है इमेजिन करना, और privileges का मतलब एक तरीके से जो फायदे मिले हुए हैं, कुछ एडवांटेजेस मिलना। सो, इस सेक्शन में हम ये पढ़ेंगे कि किस तरीके से फ्रांस की सोसाइटी में एक नई क्लास निकल के आ रही थी, एक नया ग्रुप इमर्ज हो रहा था मिडिल क्लास, और किस तरीके से वो जो मिडिल क्लास है वो एक ऐसी सोसाइटी को एनविसेज कर रही थी, इमेजिन कर रही थी जिसमें कि जितने भी प्रिविलेजेस, जितने भी एडवांटेजेस मोनार्क्स को, क्लर्जीज को मिले हुए हैं वो खत्म हो जाएं। तो वो लोग एक ऐसी सोसाइटी को इमेजिन कर रहे थे जहाँ सभी लोग इक्वल हों, जहाँ इस तरीके के जो एडवांटेजेस कुछ लोगों को मिले हुए हैं वो ना हो। In the past, peasants and workers had participated in revolts against increasing taxes and food scarcity. तो पास्ट में मतलब कि पुराने टाइम में जो पेजेंट्स हैं, जो छोटे किसान हैं, वर्कर्स हैं, उन्होंने मिलके बहुत सारे रिवोल्ट्स में, बहुत सारे विद्रोहों में हिस्सा लिया था बढ़ते हुए टैक्सेस एंड फूड स्कैरसिटी के खिलाफ। मतलब कि जो गवर्नमेंट है वो लगातार टैक्सेस बढ़ा रही थी, देश में खाने की कमी हो रही थी, तो इन सब के लिए क्या कहते हैं, जो पेजेंट्स हैं, वर्कर्स हैं, उन्होंने लड़ाई लड़ी, उन्होंने रिवोल्ट किया था पास्ट में। But they lacked the means and programs to carry out full-scale measures that would bring out a change in the social and economic order. तो पुराने टाइम में इन लोगों ने रिवोल्ट तो किया था, बट वो रिवोल्ट बहुत बड़े लेवल का नहीं था कि वो किसी चीज़ को प्रॉपरली चेंज कर सके। इन लोगों के पास इतने मीन्स, इतने रिसोर्सेज नहीं थे, इतने संसाधन नहीं थे कि वो एक इतना बड़ा प्रोग्राम चला पाएँ, इतना बड़ा रिवोल्ट चला पाएँ जिसकी वजह से चीज़ें एकदम से पलट जाएं, जो पूरी सिचुएशन है वो चेंज हो जाए। तो इतना पावरफुल रिवोल्ट जो है ये लोग नहीं कर पाए थे अभी तक, ये पूरे सोशल एंड इकोनॉमिक ऑर्डर को चेंज ही कर दे। This was left to those groups within the third estate who had become prosperous and had access to education and new ideas. और इसीलिए अब ये जो जिम्मेदारी है इकोनॉमिक एंड सोशल ऑर्डर को चेंज करने की, उन लोगों पर आ गई थी जो कि थर्ड एस्टेट में थोड़े प्रॉस्पेरस थे, मतलब थोड़े समृद्ध थे, उनके पास थोड़ा पैसा था, वो एजुकेटेड थे और उनके पास न्यू आइडियाज़ की एक्सेस थी। मतलब थर्ड एस्टेट के अंदर ही जो लोग थोड़ी बेटर पोजीशन में थे, जिनके पास थोड़े रिसोर्सेज थे, अब उनके ऊपर ये जिम्मेदारी बाकी लोगों ने छोड़ दी थी कि वो कोई चेंज लाएंगे सोसाइटी में। The eighteenth century witnessed the emergence of social groups. अब एटीन सेंचुरी में क्या हुआ कि अलग-अलग तरीके से जो सोशल ग्रुप्स हैं वो इमर्ज होके आ रहे थे, नए-नए सोसाइटी में ग्रुप्स बन रहे थे। इसी तरीके से एक ग्रुप इमर्ज होके आया जिसको नाम दिया गया middle class, who earned their wealth through an expanding overseas trade and from the manufacture of goods such as woolen and silk textiles that were either exported or bought by the richer members of society. तो जो मिडिल क्लास है ये उस ग्रुप के लोगों को दी गई, उस तरीके के लोगों को ये नाम दिया गया जो लोग अपने बिजनेस को ओवरसीज फैला रहे थे, दूसरे देशों में जाके वो बिजनेस कर रहे थे और वहाँ से वो पैसा कमा रहे थे, या फिर वो कुछ इस तरीके की चीज़ों को मैन्युफैक्चर कर रहे थे, जैसे वुलन हो गया, जो ऊनी कपड़े होते हैं, जो सिल्क की टेक्सटाइल है, इस तरीके के कपड़े जो कि या तो अमीर लोग खरीद रहे हैं या फिर उन्हें एक्सपोर्ट किया जा रहा है। तो जो लोग इस तरीके के बिजनेस में इन्वॉल्व थे, इस तरीके की चीज़ें मैन्युफैक्चर कर रहे थे, तो उनको भी किस क्लास के अंडर कंसिडर किया गया? मिडिल क्लास के अंडर, राइट। तो मिडिल क्लास ऐसे लोगों का ग्रुप है जो या तो जो पैसा है वो वुलन, सिल्क इस तरीके के महंगी चीज़ों को बना बना के कर रहे थे, पैसा कमा रहे थे, या वो किसी चीज़ को एक्सपोर्ट करके पैसा कमा रहे थे, या फिर वो कहीं दूसरे देश में जाके बिजनेस चला रहे थे और वहाँ से पैसा कमा रहे थे। तो इस तरीके के लोगों को क्या कहा? मिडिल क्लास का नाम दिया गया। In addition to merchants and manufacturers, the third estate included professions such as lawyers or administrative officials. तो हमने जब एस्टेट्स के बारे में समझा था तो हमने ये देखा था कि फर्स्ट जो एस्टेट है वो क्लर्जीज की है, प्रीस्ट की है, और सेकंड नोबलिटी की है, मतलब राजा महाराजाओं की है। इन दोनों लोगों को छोड़ के बाकी जो कुछ भी बचा सोसाइटी में, डॉक्टर हो गया, फार्मर, इंजीनियर, कोई भी, मर्चेंट हो गया, बिजनेसमैन हो गया, बाकी जितने भी लोग बचे, पुजारियों को छोड़ के और राजा महाराजाओं को छोड़ के जो भी बचा वो थर्ड एस्टेट का पार्ट था। अब थर्ड एस्टेट के पार्ट में हमने समझा, थर्ड एस्टेट में मैक्सिमम लोग पुअर पेजेंट्स थे, बट कुछ ऐसे भी लोग थे जो कि अलग-अलग प्रोफेशंस को फॉलो कर रहे थे, बिजनेसमैन थे, जो मर्चेंट्स थे। तो जो मर्चेंट और मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके अलावा थर्ड एस्टेट में प्रोफेशंस, जो प्रोफेशनल्स थे, लॉयर हो गए, वकील हो गए, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स हो गए जो कि गवर्नमेंट के लिए काम कर रहे हैं, इस तरीके के लोग भी थे और फिर पेजेंट्स वगैरह भी थे। तो ये जो पढ़े लिखे लोग हैं, प्रोफेशनल लोग हैं, लॉयर्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स हैं, इनके पास क्या था, थोड़ी सी एडवांटेज थी, ये थोड़ी खुली सोच के थे। ये लोग क्या सोचते थे, all of these were educated and believe that no group in society should be privileged by birth. अब ये सारे जो लोग थे ये एजुकेटेड थे, इनके पास जो है पढ़ाई की एक्सेस थी, और ये लोग ऐसा सोचते थे कि किसी भी सोसाइटी में किसी पर्टिकुलर ग्रुप को कोई प्रिविलेज नहीं मिलनी चाहिए, कोई बाय बर्थ उसको कोई पर्टिकुलर एडवांटेज नहीं मिलनी चाहिए। जैसा कि उस टाइम पे फ्रांस की सोसाइटी में हो रहा था कि जो क्लर्जी है, नोबेलिटी है, उन्हें बाय बर्थ ही कुछ राइट्स मिल रहे थे, कुछ प्रिविलेजेस मिल रही थी। तो ये लोग ये मानते थे, जो मिडिल क्लास के लोग हैं, ये ये मान रहे थे कि किसी भी ग्रुप को इस तरीके से प्रिविलेजेस नहीं मिलनी चाहिए अपने जन्म से ही।
Rather a person's social position must depend on his merit. बल्कि किसी भी पर्सन की सोसाइटी में जो पोजीशन है वो उसके मेरिट पे डिपेंड करनी चाहिए, मतलब वो कितना सक्षम है, उसके अंदर कितनी एबिलिटी है, वो कितना कामयाब हो सकता है, तो उस चीज़ पे किसी भी पर्सन का सोशल स्टेटस, सोशल पोजीशन जो है वो डिपेंड करनी चाहिए, ना कि अगर कोई अमीर के घर में पैदा हुआ है तो वो जैसे राजा के घर में अगर वो पैदा हुआ है तो वो आगे जाके राजा ही बनेगा, चाहे उसकी कैपेबिलिटी है चाहे नहीं है, चाहे उसको डिसीजन मेकिंग आती है या नहीं आती, चाहे उसको लड़ाई लड़नी आती है नहीं आती, ये चीज़ें मैटर नहीं करेंगी। और उसको ये एडवांटेज रहेगी कि अगर वो राजा के घर में पैदा हुआ है तो वो राजा ही बनेगा। इस तरीके की चीज़ों का विरोध ये लोग कर रहे थे, अपोजिशन कर रहे थे कि ऐसी प्रिविलेजेस नहीं मिलनी चाहिए और लोगों की एबिलिटी के, कैपेबिलिटी के बेसिस पे ही उन्हें सोशल पोजीशन मिलनी चाहिए। These ideas envisaging a society based on freedom and equal laws and opportunities for all were put forward by philosophers such as John Locke and Jean Jacques Rousseau. अब इस तरीके के जो आइडिया थे, जो कि एक ऐसी सोसाइटी के बारे में सोच रहे थे जो कि लोगों को फ्रीडम देती है, जो कि इक्वल लॉज की बात करती है कि सब इक्वल रहेंगे, सबको आज़ादी रहेगी, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। तो एक ऐसी सोसाइटी जो इन सभी चीज़ों की, फ्रीडम की, इक्वल लॉज की, अपॉर्चुनिटीज़ की, उनकी बात करती है, वैसी सोसाइटी को आगे रखा गया। लोग अब वैसी सोसाइटी के बारे में सोच रहे थे। किसकी वजह से? कुछ फिलोसफर्स थे जैसे जॉन लॉक हो गए, जीन जैक रॉसी हो गए, इस तरीके के जो फिलोसफर्स हैं ये लोग एक ऐसी सोसाइटी के आइडियाज़ को लोगों के सामने रख रहे थे जिसमें फ्रीडम हो, इक्वल लॉज हो और सबको अपॉर्चुनिटीज़ मिले। लोग एक तरीके से अब अच्छी सोसाइटी का सपना देख रहे थे जहाँ सबको अच्छे अधिकार होंगे, जहाँ पे किसी को भी जन्म से ही कुछ प्रिविलेजेस नहीं मिलेंगे, बल्कि मेरिट के बेसिस पे उनकी सोशल पोजीशन डिसाइड होगी। तो इस तरीके की सोसाइटी को सोचा जा रहा था। In his two treatises of government, Locke sought to refute the doctrine of divine and absolute right of the monarch. तो जो लॉक हैं, जो जॉन लॉक हैं, उन्होंने एक फिलॉसफी दी थी जो कि थी टू ट्रीटीज ऑफ गवर्नमेंट। अब इस फिलॉसफी में जो लॉक हैं वो क्या कहते हैं कि जो डिवाइन पावर हमने मोनार्क को दी हुई है, जो उसको एब्सोल्यूट राइट मिले हुए हैं, जो उसको बहुत सारे अधिकार मिले हुए हैं, वो अपने आप को भगवान की तरह ट्रीट करता है, तो इस तरीके की जो डॉक्ट्रीन है उसको उसने रिफ्यूट कर दिया। लॉक ने उसको एक तरीके से नकार दिया कि सोसाइटी में ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, किसी पर्टिकुलर पर्सन को इतने सारे राइट्स, इतने सारे जो एडवांटेजेस हैं वो नहीं मिलने चाहिए। Rousseau carried the idea forward. अब रॉसियो जो हैं उन्होंने जॉन लॉक के इस आइडिया को आगे बढ़ाया।
जॉन लॉक कह रहे थे कि किसी पर्टिकुलर पर्सन को, सिर्फ एक पर्सन को इस तरीके से सारे अधिकार मिल जाना सही नहीं है। सारी सोसाइटी में जो जितने भी लोग रह रहे हैं उन सबको इक्वल तरीके से अधिकार होने चाहिए। अब रॉसियो ने भी सेम चीज को आगे बढ़ाया and he proposes a form of government based on a social contract between people and their representatives. Rousseau एक ऐसी गवर्नमेंट की बात करते हैं जिसमें कि लोगों के बीच में और जो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव हैं, पीपल एंड देयर रिप्रेजेंटेटिव, उनके बीच में एक तरीके से एक कॉन्ट्रैक्ट रहेगा, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट रहेगा कि मतलब जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो लोगों के भले के लिए काम करेंगे, उनके बिहाफ पे वो डिसीजंस लेंगे और जैसे ही अगर कोई रिप्रेजेंटेटिव भटकेगा तो लोग उसको सही राह पे लाने का काम करेंगे कि तुम हमारे गोल से भटक रहे हो। तो रॉसियो ने एक ऐसी गवर्नमेंट को प्रपोज किया जिसमें कि लोग और उनके रिप्रेजेंटेटिव के बीच में एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट हो। In the spirit of the laws, Montesquieu proposed a division of power within the government between the legislative, the executive and judiciary. और मोंटेस्क्यू ने क्या कहा, उन्होंने एक अलग फिलॉसफी रखी जिसका नाम था the spirit of the laws. और इसमें उन्होंने क्या बात करी कि गवर्नमेंट के अंदर एक तरीके से पावर का डिवीजन होना चाहिए। किन किन लोगों के बीच में? लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। तो गवर्नमेंट के अंदर उन्होंने कहा एक तरीके से हमें तीन ग्रुप बांट देने चाहिए और जो जितनी पावर है गवर्नमेंट के पास वो इन तीन ऑर्गन्स में डिवाइड होनी चाहिए। जैसे कि हम आज देखते हैं हमारे देश में क्या है, एक एग्जीक्यूटिव है, लेजिस्लेटर, लेजिस्लेचर है और जुडिशरी है। एग्जीक्यूटिव क्या करता है, वो लॉज बनाता है, एग्जीक्यूटिव लॉज को इम्प्लीमेंट करता है। लेजिस्लेचर क्या करता है, वो लॉज बनाता है। पार्लियामेंट में क्या होता है, लेजिस्लेचर्स जो हैं वो बैठते हैं और वहां पे लॉज बनते हैं। एग्जीक्यूटिव क्या करता है, जो भी लेजिस्लेचर ने लॉज बनाए हैं उनको वो एग्जीक्यूट करने का काम करता है। और जुडिशरी ये देखता है कि ये जो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर है क्या वो सही तरीके से काम कर रहे हैं, क्या वो कहीं गलत राह पे तो नहीं जा रहे, तो उनको कंट्रोल करने का काम, उनको चेक एंड बैलेंस करने का काम जुडिशरी करता है। ये जो पूरा सिस्टम है डिवीजन ऑफ पावर का, वो मोंटेस्क्यू ने प्रपोज किया था। This model of government was put into force in the USA after the 13 colonies declared their uh, independence from Britain. अब ये जो मॉडल था गवर्नमेंट का, जिसमें कि गवर्नमेंट uh, के जो तीन ऑर्गन्स हैं उनको बनाया गया और उनमें पावर को डिवाइड किया गया, तो ये वाला जो गवर्नमेंट का सिस्टम है, फॉर्म है, उसको यूएसए में इम्प्लीमेंट किया गया, उन यूएस के कॉलोनीज में इम्प्लीमेंट किया गया जो कि ब्रिटेन से उन्होंने अभी अभी इंडिपेंडेंस पाई थी। हमने पढ़ा था कि लुई सिक्सटीन के टाइम में तेरह ऐसी अमेरिकन कॉलोनीज थी जिन्हें ब्रिटेन से आज़ादी मिली। तो ये जो तेरह यूएसए की कॉलोनीज थी, मतलब अमेरिकन कॉलोनीज थी, जिन्हें ब्रिटेन ने अपनी कॉलोनी बना रखा था, जब वो आज़ाद हुई तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने यही जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें कि लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी के बीच में पावर को डिवाइड किया जा रहा है, इसको उन्होंने इम्प्लीमेंट किया, उसको अपने देश में लाया। The American Constitution and its guarantee of individual right was an important example of political thinkers in France. अब अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन में जो इंडिविजुअल राइट्स की गारंटी दी जाती है कि सभी जो इंडिविजुअल्स हैं, जितने भी देश में रहने वाले लोग हैं, उनको कुछ राइट्स हैं और वो राइट्स तुम्हें मिलेंगे ही मिलेंगे, ये गारंटी जो दी जाती है, ये एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है किसका, फ्रांस के थिंकर्स का। मतलब जब फ्रांस में इस तरीके से ये पूरी लहर चल रही थी, जब लोग रिवॉल्ट कर रहे थे और सोशल चेंज की बात हो रही थी, तो अलग-अलग ये जो फिलोसफर्स निकल के आए थे, हमने जॉन लॉक की बात की, मोंटेस्क्यू की बात की, रॉसियो की बात की, तो ये सारे जो फिलोसफर्स हैं ये अलग-अलग फिलोसफीज ला रहे थे और इनका असर बाकी देशों में हो रहा था। आप देखोगे कि इसी तरीके का जो सिस्टम है वो हमारे देश में भी है। तो ये जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट निकल के आ रहे थे, ये जो इंडिविजुअल राइट की बात है, इन सभी चीज़ों का श्रेय जो है वो फ्रांस के पॉलिटिकल थिंकर्स को जाता है। The ideas of these philosophers were discussed intensively in salons and coffee houses and spread among people through the books and newspapers. अब ये जो नए नए philosophers निकल के आ रहे थे तो इनके जो आइडियाज़ हैं उनको पब्लिकली बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा था। जहाँ सैलॉन्स वगैरह होते हैं वहाँ पे लोग बैठ के इन सब बातों को डिस्कस कर रहे हैं कि अच्छा उस फिलोसफर ने ये बात कही है, ये सही बात है, मतलब लोग डिस्कशंस कर रहे थे इन आइडियाज़ के ऊपर। लोग कॉफ़ी हाउसेस में इन फिलोसफर्स के आइडियाज़ को डिस्कस कर रहे थे और अलग-अलग तरीके से इन, ये जो आइडियाज़ हैं इन फिलोसफर्स के, वो बुक्स के थ्रू, न्यूज़पेपर्स के थ्रू, इन सभी चीज़ों के माध्यम से मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही थी। These were frequently read aloud in groups for the benefit of those who could not read and write. In ideas को लगातार बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में क्या था, पढ़ा जा रहा था, बहुत ज़ोर ज़ोर से पढ़ा जाता था, ताकि जो लोग पढ़ नहीं पाते थे, जो लोग लिख नहीं पाते थे, उन तक भी ये बातें जो हैं वो पहुंच पाएँ। The news that Louis XVI planned to impose further taxes to be able to meet the expenses of the state generated anger and protest against the system of privileges. अब क्या हुआ, जब धीरे-धीरे करके ये न्यूज़ फैल रही थी कि जो लुई 16 है अब वो और ज़्यादा टैक्स लोगों के ऊपर लगाने वाला है, टैक्सेस को बढ़ाने वाला है, ताकि जो स्टेट के बढ़ते हुए एक्सपेंसेस हैं उनको वो मीट कर सके। तो जैसे ही ये न्यूज़ फैली, जैसे ही ये बात फैली लोगों के बीच में, उससे लोगों में और ज़्यादा एंगर जनरेट हो गया और ज़्यादा लोग जो हैं वो गुस्सा हो गए और वो पूरे ये जो सिस्टम था प्रिविलेजेस का, जो ये लोगों को एडवांटेज मिली हुई थी, इस पूरे सिस्टम के खिलाफ वो आवाज़ उठाने लग गए, प्रोटेस्ट करने लग गए।
Accounts of lived experiences in the old regime. इसमें एक तरीके से हम उन लोगों का एक्सपीरियंस पढ़ेंगे जो लोगों ने एक्चुअल में एक्सपीरियंस किया है ओल्ड रिजीम के टाइम पे। George Danton, who later became active in revolutionary politics, wrote to a friend in 1793, looking back upon the time when he had just completed his studies. तो जॉर्ज डैंटन जो कि उस टाइम पे रेवोल्यूशनरी पॉलिटिक्स में, मतलब जो क्रांतिकारी राजनीति हो रही थी उसमें वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गए थे बाद में। उन्होंने 1793 में अपने एक फ्रेंड को लेटर लिखा जिसमें कि वो उस टाइम की बात कर रहे हैं जब उन्होंने अपनी पढ़ाई जस्ट ख़त्म ही की थी। I was educated in the residential college of Plessis. वो कह रहे हैं कि मैं रेजिडेंशियल कॉलेज ऑफ प्लेसिस में एजुकेट हुआ, मतलब कि प्लेसिस का जो कॉलेज है, रेजिडेंशियल कॉलेज है एक तरीके से जहाँ पे बच्चे खुद रह के पढ़ाई करते हैं, तो वहाँ से उन्होंने पढ़ाई की। There I was in the company of important man, और उस टाइम पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट लोगों के साथ रहता था। Once my studies ended I was left with nothing, और जैसे ही मेरी पढ़ाई ख़त्म हुई वैसे ही मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। I started looking for a post, मैं धीरे धीरे करके किसी पोस्ट के लिए देखने लग गया, मतलब एक तरीके से जॉब की सर्च में लग गया। It was impossible to find one at the law courts in Paris. But Paris के जो लॉ कोर्ट्स हैं उनमें कोई भी पोस्ट, कोई भी जॉब फाइंड करना बहुत ही मुश्किल हो रहा था, इम्पॉसिबल था। The choice of a career in army was not open to me as I was not a noble by birth, nor did I have a patron. तो डेंटन कहते हैं उनके पास आर्मी में जाने का भी ऑप्शन नहीं था क्योंकि वो बाय बर्थ कोई नोबल नहीं थे और ना ही उनके ऊपर कोई पैट्रॉन था। पैट्रॉन मतलब एक तरीके से जो संरक्षण देता है, जैसे आपको कुछ करने के लिए कोई ऊपर से पैसा दे रहा है, आपकी मदद कर रहा है, तो ऐसा कुछ भी डॉन-, अ, डैंटन के पास कोई ऑप्शन नहीं था। The church too could not offer me a refuge, और जो चर्च थे उन्हों-, वो भी मुझे रेफ्यूज जो है वो नहीं करा पाए, नहीं प्रोवाइड करा पाए। रेफ्यूज मतलब एक सेफ प्लेस प्रोवाइड कराना, अ, सुरक्षा देना। तो जो चर्च है वो भी डैंटन को हेल्प नहीं करवा पा रहे थे, एक सही जगह रहने की या, अ, काम करने के लिए नहीं प्रोवाइड करा पा रहे थे। I could not buy an office as I did not possess a sou. तो वो कहते हैं कि वो अपने लिए एक ऑफिस भी नहीं खरीद पा रहे थे क्योंकि उनके पास एक सो भी नहीं था। सो मतलब एक तरीके से एक, अ, पुराना फ्रेंच कॉइन है जिसकी बहुत ही कम वैल्यू होती थी। जैसे हम कहते हैं ना मेरे पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं है, तो वही कहना चाह रहे हैं कि वो, अ, उनके पास पैसा नहीं था, इसीलिए वो अपना ऑफिस भी शुरू नहीं कर पा रहे थे। My old friends turn their backs to me, मेरे जो पुराने दोस्त हैं उन्होंने मेरे को पीठ दिखाना शुरू कर दिया था, मतलब कि अब वो भी उनके काम नहीं आ रहे थे। The system had provided us with an education without, however, offering a field where our talents could be utilized. मतलब कि जो पूरा सिस्टम है उसने हमें एजुकेशन तो प्रोवाइड करा दी थी, मतलब उसने इतनी फैसिलिटी तो दे दी थी कि हम अपने आप को एजुकेट कर पाएँ, पढ़ लिख सकें, बट पूरे सिस्टम ने हमें वो पोजीशन, वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं प्रोवाइड करी कि जिससे हम अपनी उस एजुकेशन को कहीं इस्तेमाल भी कर सकें। मतलब पढ़ लिख तो वो लोग गए बट जॉब नहीं लग रही।
An Englishman, Arthur Young, travelled through France during the years from 1787 to 1789 and wrote detailed description of his journeys. एक इंग्लिशमैन थे जिनका नाम आर्थर यंग था और उन्होंने 1787 से लेकर 1789 के बीच में फ्रांस का दौरा किया। उन्होंने फ्रांस में ट्रैवल किया और उन्होंने अपना जर्नी का पूरा डिस्क्रिप्शन दिया कि उन्होंने क्या क्या चीज़ें देखी। He often commented on what he saw और ज़्यादातर वो जो चीज़ें उन्होंने देखी उसके बारे में वो लिखते थे। He who decides to be served and waited upon by slaves, ill-treated slaves at that, must be fully aware that by doing so he is placing his property and his life in a situation which is very different from that he would be in had he chosen the services of free and well-treated man. इसमें ये ये कहना चाह रहे हैं कि कोई ऐसा पर्सन जो ये डिसाइड करता है कि वो स्लेव्स की मदद लेगा, मतलब कि जो दिन भर नौकरों को अपने चारों तरफ रखेगा, ill treated slaves at that, और वो उन नौकरों को बहुत ही गंदे तरीके से ट्रीट करता है, मतलब कि एक तो वो नौकर वगैरह रख रहा है कि वो अपने चारों तरफ लोगों को बंधुआ बना के रखेगा और उन लोगों को बहुत ही बुरे तरीके से ट्रीट करेगा, तो उसको ये समझ जाना चाहिए कि ऐसा करके वो अपने जब अपने स्लेव्स को, मतलब जिनकी वो मदद ले रहा है, जिनको वो एक तरीके से नौकरी पर रख रहा है, अगर वो उनको बहुत ही गंदे तरीके से ट्रीट करेगा तो उससे क्या होगा कि वो खुद की जो प्रॉपर्टी है, उसकी लाइफ है, उसको वो एक ऐसी सिचुएशन में डाल रहा है जो कि बहुत ही बुरी होने वाली है और जो कि बहुत ही डिफरेंट होती है उस सिचुएशन से जिसमें कि वो अपने जो स्लेव्स वगैरह हैं, जो सर्वेंट्स हैं, उनको जब वो सही से ट्रीट करता है। मतलब कि उसके पास दो ऑप्शन है, या तो वो अपने जो सर्वेंट्स वगैरह हैं उनको सही से ट्रीट करे या फिर उनको गंदे तरीके से ट्रीट करे। अगर वो उनको गंदे तरीके से ट्रीट करता है तो उसकी जो लाइफ है, उसकी प्रॉपर्टी है, वो बहुत ही बुरी कंडीशन में चली जाएगी। और अगर वो अपने जो सर्वेंट्स हैं उनको सही से ट्रीट करता है, उन्हें सही से रिस्पेक्ट देता है, तो उसकी लाइफ जो है वो बेटर होगी। And he who chooses to dine to the accompaniment of his victims' groans should not complain if during a riot his daughter gets kidnapped or his son's throat is slit. फिर वो कहते हैं कि ऐसे लोग जो कि अपने विक्टिम्स की कराहना सुनते हुए खाना खाना पसंद करते हैं, मतलब जिन लोगों को उन्होंने पस, आ, मारा है, उनको परेशान किया है, वो लोग कराह रहे हैं और वो वहाँ पे मज़े उड़ा रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, ऐसे लोगों को भी ये समझ जाना चाहिए कि अगर किसी दिन दंगे हुए और उनकी बेटी को किडनैप कर लिया गया या फिर उनके जो सन है, उनके जो बेटे हैं, अगर उनका गला रेत दिया गया, तो ऐसा कुछ होने पे फिर वो अपना दुखड़ा ना रोएं, फिर वो कंप्लेन ना करें। तो इस तरीके की सिचुएशन उन्होंने जो है बताई है। कहने का मतलब ये है कि।
ओल्ड रेजीम के टाइम फ्रांस में सिचुएशन जो है वो कुछ ऐसी थी कि लोग पहली बात पढ़ लिख रहे थे बट उनको जॉब नहीं मिल रही थी। जॉब नहीं मिलेगी तो उनके पास पैसा नहीं होगा, पैसा नहीं होगा तो वो खाना नहीं खा पाएंगे, खाना नहीं खा पाएंगे तो उनकी सिचुएशन जो है वो और ख़राब होती जाएगी, डेथ होंगी और जो दंगे वगैरह हैं वो बढ़ेंगे, अपोजिशन देखने मिलेगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर कोई जो प्रिविलेज्ड पर्सन है, मान लो कोई नोबेलिटी है या कोई राजा महाराजा है, वो क्या कर रहा है, वो अपने जो गुलाम हैं उनको बहुत ही गंदे तरीके से ट्रीट कर रहा है, तो अल्टीमेटली क्या होगा कि एक टाइम ऐसा आएगा कि जब वो गुलाम है वो थक जाएंगे और वो बोलेंगे कि बस अब और नहीं, फिर वो विरोध करना शुरू करेंगे। और बहुत सारे लोग ऐसे थे जो कि दूसरे लोगों को परेशान कर रहे थे और अ, उनको अत्याचार कर रहे थे उनके ऊपर। तो इस तरीके की सिचुएशन जो है वो हमें फ्रांस में देखने मिल रही, मिल रही थी ओल्ड रेजीम के टाइम पे। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो लोगों के अंदर धीरे धीरे करके एक्यूमुलेट होती जाएंगी और फिर जो है एक ऐसा रेवोल्यूशन देखने मिलेगा कि जो कि एक्चुअल में चीज़ों को चेंज कर देगा, जो कि सिचुएशन को चेंज कर देगा।